तो भाइयों देखो, हिस्ट्री पाठ एक, यूरोप में राष्ट्रवाद, उदय और विकास, आप सभी लोगों का पहला चैप्टर है, उसका अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। ये देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन है, अर्नस्ट रेनन ने राष्ट्रवाद को किस रूप में परिभाषित किया? तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो। तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो, अर्नस्ट रेनन ने राष्ट्रवाद की नई व्याख्या की, जिसके अनुसार राष्ट्रवाद एक बड़ी और व्यापक एकता है। इसका उत्तर, पहला का उत्तर देख सकते हो आप। प्रश्न दो है, वियना कांग्रेस सम्मेलन में फ्रांस में किस राजवंश की पुनर्स्थापना की गई? तो इसका उत्तर भी बहुत सरल है। तो इसका उत्तर हो जाएगा वियना कांग्रेस 1815 द्वारा फ्रांस में बुर्वे राजवंश, बुर्बो राजवंश की पुनर्स्थापना की गई। इसका उत्तर बहुत सरल है। और तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, देख सकते हो, जर्मनी राइन महासंघ की स्थापना किसने की? तो इसका उत्तर आप सभी लोग बता सकते हो अगर पता होगा तो, लेकिन मैं तो बताऊंगा ही। जर्मन राइन संघ महासंघ की स्थापना नेपोलियन ने की। तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो। चौथा नंबर क्वेश्चन की बात करें तो प्रश्न चौथा कहता है, चार्ट चार्टिस्ट आंदोलन में आंदोलन किस देश में हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा इंग्लैंड में हुआ था। मैं बहुत मैं आप सभी लोगों को हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, ये सब सभी साइंस सभी का आप सभी लोगों को क्वेश्चन आंसर करवाता हूँ। अगर आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और प्रश्न प्रश्न संख्या पाँच कहता है कि 1830 की जुलाई क्रांति का फ्रांस पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो, 1830 ईस्वी की जुलाई क्रांति के परिणाम स्वरूप फ्रांस में निरंकुश राजशाही का स्थान संवैधानिक राजतंत्र ने ले लिया। तो इसका उत्तर भी आप सभी लोग देख ही सकते हो। मेटरनिख, छठे नंबर क्वेश्चन की बात करें तो छठे नंबर क्वेश्चन कहता है मेटरनिख कौन था, यूरोपीय इतिहास में वह क्यों विख्यात है? तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो। काउंट क्लीमेंट मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था। नेपोलियन के पतन के पश्चात वह समस्त यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यक्ति बन गया। वह यू वह वियना व्यवस्था, यूरोपीय कंसर्ट, पवित्र संघ की योजना, चतुर्राष्ट्र मैत्री और मेटरनिख मेटरनिक व्यवस्था के लिए विख्यात है। तो हमारा ये क्वेश्चन भी पूरा हो गया। और अगर आप सभी लोगों को अभी तक ये वीडियो आप लोगों ने देख रहा है और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं जल्द ही आप सभी लोगों के लिए इस सभी विषयों का, क्लास टेंथ का, हिस्ट्री का भी, ज्योग्राफी का भी, सिविक्स का भी, ये सब सभी का question answer जल्दी से करवा दूंगा। सातवें नंबर क्वेश्चन की बात करें तो सातवें नंबर क्वेश्चन कहता है, फ्रैंकफर्ट संसद की बैठक क्यों बुलाई गई, इसका पर, क्या परिणाम हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा, फ्रैंकफर्ट संसद की बैठक का मुख्य उद्देश्य जर्मन राष्ट्र के निर्माण की योजना बनाकर जर्मनी का एकीकरण करना था। यहाँ पर था छूट गया है, एकीकरण करना था। और उसके बाद प्रसा के राजा फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ द्वारा इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर देने, इस स्वीकार को, इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर देने का अभिलंबना हो गई। ये भी थोड़ा मिटर गया है तो इसके लिए सॉरी फ्रेंड्स। एवं जर्मनी का एकीकरण पूरा नहीं हो सका। तो इसका उत्तर यहीं तक था, बीच में ये छूट गया है, इसके लिए थोड़ा माफ़ कर देना। आठवें नंबर क्वेश्चन की बात करें तो कहता है कि मेजिनी की इटली के एकीकरण में क्या भूमिका थी? तो ज्यूसेपे मैत्सिनी इटली के एकीकरण का मसीहा था। मैत्सिनी एक महान दार्शनिक, लेखक, दूरदर्शी राजनेता और कमर्थ राजनेता, राज, राज्यकर्ता था, कार्यकर्ता था। इटली के नवनिर्माण में मेजिनी को मेजिनी की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण थी। इटली, आप लोग जानते ही हो, मेजिनी ने अठारह सौ इकतीस ईस्वी में यंग इटली एवं अठारह सौ चौंतीस में यंग यूरोप नामक संस्था का गठन किया था। तो वही कह रहा है कि यंग इटली नामक संस्था की स्थापना कर मेजिनी ने युवकों की नई चेतना जगाई। वह रिपब्लिकन दल <clears throat> उसके मजदूरों, विद्यार्थियों तथा युवकों में इटली की स्वतंत्रता का भाव जगाया। मैत्सिनी के गणतंत्रवादी विचारों ने इटली के एकीकरण का मार्ग प्रशस्त किया। तो हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न का पहला कहता है, फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने सामूहिक पहचान का भाव बढ़ाने के लिए क्या किया? तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो, फ्रांसीसी क्रांति आरंभ होने के साथ ही क्रांतिकारियों ने राष्ट्रीय और सामूहिक पहचान की भावना जगाने के, जगाने वाले कार्य के लिए पितृभूमि और नागरिक जैसे शब्दों द्वारा फ्रांसीसियों में एक सामूहिक भावना और पहचान बढ़ाने का प्रयास किया। क्षेत्रीय भाषा के स्थान पर फ्रेंच भाषा को प्रोत्साहित किया गया।
फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन लघु उत्तरीय प्रश्न का कंप्लीट हो चुका है। दूसरा क्वेश्चन कहता है, आप सभी लोगों को भारती भवन के बुक में आप सभी लोग जाकर देख सकते हो, लघु उत्तरीय का पहला क्वेश्चन यही होगा। अभी दूसरे नंबर क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि नेपोलियन की राष्ट्रवाद के विकास में क्या भूमिका थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा नेपोलियन बोनापार्ट इतना से इतना ने अपने शासनकाल में राष्ट्रवाद के प्रसार के, के लिए अनेक सुधार संबंधी कार्य किए। इसमें से पहला कार्य उन्होंने किया कि नेपोलियन ने विशेष विशेषाधिकार तथा आर्थिक असामान असमानता को दूर करने की समानता की स्थापना की, करों में समानता स्थापित कर दी। और तीस, तीसरा कहता है कि नेपोलियन ने 1804 में नेपोलियन संहिता लागू कर कानून के समक्ष अब सबको बराबरी का अधिकार दिया। इन्होंने तो बहुत अच्छा काम किया। राष्ट्र देशभक्तों, चौथा नंबर कहता है कि देशभक्तों और विद्वानों और कलाकारों को सम्मानित करना प्रारंभ किया। इन्होंने ये भी काम बहुत अच्छा किया। और पाँचवें नंबर की बात करें तो पांचवा नंबर कहता है कि नेपोलियन ने एक समान शुल्क, समान नापतौल प्रणाली और एक मुद्रा के द्वारा राष्ट्र को संगठित करने का प्रयास किया। तीसरे नंबर क्वेश्चन की बात करें तो तीसरा नंबर कहता है कि वीना सम्मेलन की उपलब्धियाँ क्या हैं। तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख ही सकते हो। वीना सम्मेलन की प्रमुख उपलब्धियाँ इस प्रकार हैं। फ्रांस द्वारा विजित प्रदेशों को छीनकर विभिन्न राष्ट्रों में बांट दिया गया। और दूसरा कहता है कि स्पेन को पुनः तानाशाही देश बना दिया गया। और तीसरा कहता है हॉलैंड को स्वतंत्र कर दिया गया। और चौथा कहता है कि नेपल्स, सार्डिनिया, स्विट्जरलैंड को फिर से स्वतंत्र राज्य घोषित कर दिया। और पांचवा कहता है कि जर्मनी और इटली के एकीकरण के लिए महत्वपूर्ण कार्य किए गए। इस प्रकार इस सम्मेलन में स्वीडन, रूस, जर्मनी, प्रशा, ऑस्ट्रिया और ब्रिटेन की स्थितियों का पर विचार किया गया और इन्हें अनेक विजित प्रदेश सौंपे गए। इस सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय कानून बनाने पर बल दिया गया और दासता को और दासता को समस्त करने का प्रस्ताव पास हुआ। तो देख ही सकते हो फ्रेंड्स, हमारा लघु उत्तरीय का तीसरा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो चुका है। अब बात है चौथे नंबर की, तो चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है कि यूनानी स्वतंत्रता संग्राम के कारणों और परिणामों का उल्लेख करें। तो मुझे माफ़ कीजिएगा फ्रेंड्स, ये तो क्वेश्चन इतना सा ही है। अठारहवीं सदी के अंतिम चरण तक यूनान में राष्ट्रवादी भावना बल बलवती होने लगी। नेपोलियन के युद्धों और वियना कांग्रेस के इस।
विचारधारा को आगे बढ़ाया। राष्ट्रवादी भावना के विकास में धर्म की भूमिका भी महत्वपूर्ण थी। अठारहवीं शताब्दी के अंत में यूनान में बौद्धिक आंदोलन भी हुआ। करेंस नामक दार्शनिक ने यूनानियों में राष्ट्र प्रेम की भावना का प्रचार किया। कान कान कॉन्स्टेंटाइन रिगास नामक एक नेता ने गुप्त समा, समाचार पत्रों का प्रशासन कर यूनानों, यूनानियों में तुर्की के स्वतंत्र होने की भावना प्रज्वलित की। यूनानी स्वतंत्रता संग्राम के निम्न परिणाम हुए। फ्रेंड्स, ये इसी को तो जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हो, प्रश्न संख्या पाँच कहता है, इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी की भूमिका पर प्रकाश डालें। तो आप सभी लोग देख सकते हो इसका उत्तर, इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी ने अनेक युद्ध किए। काबूर ने जहां कूटनीति द्वारा इटली का एकीकरण संभव कर दिया, वहीं गैरीबाल्डी ने अपनी तलवार द्वारा इसे संभव बनाया। तो पाँचवें नंबर के क्वेश्चन कहें तो ये तो कंप्लीट हो चुका है। अब लास्ट क्वेश्चन है लघु उत्तरीय का छठा नंबर, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई, इसका क्या परिणाम हुआ? तो इसका उत्तर आप सभी लोग देख सकते हो, जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क के प्रयासों से संभव हो पाया। अपनी कूटनीति और सैनिक शक्ति के सहारे बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया। वह प्रशा के नेतृत्व जर्मनी का एकीकरण करना चाहता था, अतः उसने प्रशा को सैनिक रूप से सशक्त करने का प्रयास किया। जर्मनी को जर्मनी को एक ही सूत्र में बांधने के लिए बिस्मार्क ने रक्त और तलवार की नई नीति अपनाई नई नीति अपनाई। बिस्मार्क के देखिए यहाँ पर बिस्मार्क के जर्मन जर्मन एकीकरण का उद्देश्य तीन युद्धों द्वारा पूर्ण हो हुआ, जो इतना से इतना को सात वर्ष को सात वर्ष के अल्प समय में लड़े गए। जर्मनी के एकीकरण में प्रशा के राजा विलियम प्रथम का बहुत हाथ रहा। बिस्मार्क की नीतियों के परिणाम स्वरूप यूरोप के नक्शे पर एकीकृत जर्मनी जर्मन राष्ट्र का उदय हुआ। तो जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने अति लघु और लघु उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर दे दिया है। और आप सभी लोग जानते ही हो कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर तो बुक में ही रहते हैं भारती भवन के, तो हमने ये दोनों करा दिए हैं इस वीडियो में। और अगले वीडियो में आप सभी लोगों को पार्ट टू में इसका दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, जाकर देख लेना। और अगर आप सभी लोगों लोगों को ये पसंद आया वीडियो तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल, क्योंकि जब भी मैं वीडियो बनाऊं तो आप तक जल्दी पहुंचे और आप सभी लोग क्लास टेंथ का अच्छे से तैयारी कर पाओ। तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब कर देना और अगले वीडियो भी देख लेना जिसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर दिए गए हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।